तावन का महीना जो स्यू भक्तों के लिए मिशेश महत्यों पूर्ण होता है बोलबम के नारे लगाकर रधालू कावर हाथ मिलिये भोले नाथ को जल अर्पित करने अलग-अलग छेत्रों से भोरम देव आते हैं भोरम देव जो की 36 गड़के खजुराहो के नाम से भी जना जाता है भोरम देव मुख्य मंदीर का निर्मान 11 शदी में भणी नागवन्शी के छठे सासर गोपाल देव के सासन कार्म हुआ यहां पर वैसे तो साल भर स्रद्धालों की भीड उमडती ही है पर सावन के दिनों में इस जगह का महत्व और भी अधीक देखने को मिलती है इस महिने का प्रथम सुमवार को इस मंदीर का विशेश महत्व होता है यहीं गर्भगरी में फित देवाहे देवपति महादेव का हाट केश्वर महादेव रूप इस्थापित है कर सकते है आस्टा के साथ साथ कुम सूरत कंदराओं नदियों से बिरी इने की कारण प्राक्रितिक प्रेमियों को ये नंदिर सदियों से अपनियों आकर्शित करता रहा हो भोरम देव शीव के लावा इस इस्थल पर पहाडो वादी दुर्गा मा के दर्शा लाब भी तापत होते ही साथ लिए घोरम देव शिलगी, घोरम देव गार्डन दी लोगों को अपनी ओस अपरशित करती हो